हेलो फ्रेंड्स, radhe krishna. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने कान्हा जी के लिए छोटा सा झूला बनाया था। I hope आपको पसंद आया होगा। अब इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं क्यूट क्यूट कान्हा जी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें कोई भी पुरानी गुड़िया लेनी है और इसके पूरे कपड़े निकाल देने हैं। ये देखिए मैंने पूरे कपड़े निकाल दिए हैं। अब हमें इसके ऊपर कलर करना है। कलर करने से पहले हमें नीचे कोई भी रफ पेज या फिर नोटबुक का कोई भी पेपर हमें रखना है ताकि आपकी फर्श ख़राब ना हो। अब हम इसके ऊपर कलर करेंगे। कलर करने के लिए मैंने एक्रेलिक ब्लू लिया है और सर के ऊपर बाल बनाने के लिए मैंने ब्लैक कलर किया है। अब हम इसकी आंखें बनाएंगे। तो कान्हा जी की आंखों के लिए मैंने मार्कर से आउटलाइन लगाई है। ये देखिए आउटलाइन और आईब्रोज मैंने मार्कर से बना दिए। अब इस इनकी आंखों के लिए वाइट कलर अंदर की साइड हम करेंगे, ये देखिए। और अब हम उनकी आई बॉल्स बनाएंगे। आई बॉल्स बनाने के लिए हमें कोई भी टूथपिक हो उसके अंदर भिगो के और इनकी आई बॉल्स बनानी है। साथ में तिलक भी मैंने लगा दिया है। अब इनके होठों को कलर करने के लिए मैंने टूथपिक से रेड एक्रेलिक लिया है। ये देखिए इस प्रकार से ध्यान से कलर करना है आपको। एक कलर पूरा सूख जाए उसके बाद ही दूसरा कलर करना है। हम थोड़ी देर सूखने देंगे, तब तक हम कान्हा जी के लिए जो कपड़ा है वो हम रेडी करेंगे। यहाँ पे मैंने ग्रीन कलर का कपड़ा लिया है और इसको हमें माप लेना है कि कितना हमें कट करना है। ये देखिए कान्हा जी को रख के इस तरह से माप लेना है ताकि हमें पता चले कि कितना कपड़ा लेना है और कितना कट करना है। हम यहाँ से इस तरह से कट कर लेंगे कपड़े को। ये देखिए इस प्रकार से हमें पूरा कट कर लेना है। कट करने के बाद इसके ऊपर हम लेस लगाएंगे। तो लेस लगाने के लिए आपके पास जो भी लेस अवेलेबल हो वो आप लगा सकते हैं। मेरे पास ये थोड़ी सी बड़ी लेस है, लेकिन मैं इसे बीच में से इस तरह से कट कर लूँगी ताकि ये पतली और छोटी सी लेस हमें मिल सके। ये देखिए इस तरह से बीच में से ध्यान से कट करना है और ये लेस दोनों अलग हो गई है। अब इसमें से मैं ये बड़ी वाली लेस है उसका यूज़ करूँगी और इसके चारों कोने पर मैं इस लेस को इस तरह से ग्लू गन की मदद से लगाऊंगी। अगर आपके पास सिलाई मशीन है तो आप इसको सिल भी सकते हैं और अगर नहीं है तो ग्लू गन का यूज़ करके उसे लगा सकते हैं। देखिए मैंने लगा ली है और इसके इनको इसको हम कान्हा के ऊपर इस तरह से लप, लपेटना है जैसे हम छोटे बच्चे को लपेटते हैं।
ये देखिए इस तरह से लपेटना है और ग्लू गन से लगा देना है। ये देखिए कान्हा जी को हमने ग्लू गन से लगा दिया है और रेडी हो गया है हमारा कान्हा। अब हम कान्हा जी के सर के ऊपर मुकुट बनाएंगे। तो छोटा बच्चा होता है तो बड़ा मुकुट नहीं पहनता, इसीलिए मैं ये जो लेस का दूसरा पार्ट है उसी को मैं यहाँ पे लगा देती हूँ। ये देखिए मैंने ग्लू गन की मदद से इसे लगा दिया है और लेस को इस तरह से छोटा सा फ्लावर बना के साइड में लगा दिया। ये देखिए मैंने लगा दिया है। कान्हा जी का मुकुट रेडी हो गया है। अब हम कान्हा जी का मोर पंख बनाएंगे। मोर पंख बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक कोई भी पेपर लेना है और पेपर के ऊपर स्केच पेन से इस तरह से मोर मोर पंख ड्रॉ करके इस तरह से मोर पंख को बनाना है। ये देखिए मोर पंख में जितने कलर होते हैं उसी प्रकार से मैंने ब्लू, ग्रीन और येलो कलर का यूज़ किया है। ये देखिए हमारा छोटा सा मोर पंख रेडी हो गया है और अब हम इसे कट कर लेंगे। ये देखिए कट करने के बाद इसे हम कान्हा जी के सर के ऊपर इस तरह से लगा देंगे। मोर पंख लगाने से कान्हा अति मनमोहक लगने लगा है। ये देखिए हमारा क्यूट और लिटल क्रिष्ना बन के रेडी हो गया है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। सो प्लीज़ चलते रहिए और नेक्स्ट वीडियो देखते रहिए। तब तक के लिए thank you.